हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI zero four का ऑल इम्पोर्टेंट टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं। दोस्तों, हमारे पास उतना टाइम नहीं है कि हम एक एक चैप्टर को पढ़ें। ऑलमोस्ट चालीस से ज़्यादा चैप्टर है हमारे MA History MHI zero four के अंदर में, और टाइम कम होने के कारण से सबसे बेस्ट वे क्या होता है कि हमें अगर टॉपिक्स पता हो कि इस चैप्टर के अंदर में से ये टॉपिक बनता है और ये हमारे पास इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की लिस्ट है, तो उसके बेस पे हमारा तैयारी करना आसान हो जाता है, टाइम कम लगता है। और अगर टॉपिक के बारे में थोड़ा सा आइडिया हो कि किस तरह के क्वेश्चंस बनते हैं और टॉपिक रफली हमें थोड़ा सा पता हो तो हम अच्छे से आंसर लिख सकते हैं। ठीक है, तो आज की इस वीडियो के अंदर में हम क्या करने वाले हैं कि जो भी आपका MA History MHI zero four का important topic है उसको डिस्कस करेंगे। ठीक है, उसके बाद में उस टॉपिक को रफली हम समझेंगे कि क्या कहता है टॉपिक और उसके बेस पे क्वेश्चन क्या बनता है ये हम देखेंगे। ठीक है, वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे आप सभी स्टूडेंट्स के लिए एक सजेशन है कि मैंने एक वीडियो कराई थी, ठीक है, जिसके अंदर में मैंने लास्ट फाइव इयर्स के क्वेश्चन पेपर करवाया था MA History MHI zero four का। ठीक है, तो सबसे पहले आप उसे देख लें क्योंकि उस वीडियो से आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है इस सारे टॉपिक्स के अंदर में। ठीक है, तो पहले उसको देख लें। डिस्क्रिप्शन के अंदर में प्लेलिस्ट का लिंक दिया हुआ है MA History MHI zero four का, वहाँ से आपको जाकर वो वीडियो मिल जाएगी, आप उसको देख लें। ठीक है, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी स्टूडेंट से रिक्वेस्ट है, अगर हमारी वीडियो आपको वैल्यूबल लगती है तो आप कमेंट जरूर करें और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर जरूर करें, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लें। ठीक है, जिससे आपको आने वाले समय में भी जो भी अपडेट हो वो मिलता रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो हमारा टॉपिक आता है दोस्तों, तमिलकम मुखिया तंत्र के ऊपर में हमारा टॉपिक पहला बनता है। अगर हम तमिलकम मुखिया तंत्र के बारे में बात करते हैं तो तमिलकम मुखिया तंत्र को किसके लिए जाना जाता है, तो उनकी व्यवस्था के लिए जाना जाता है कि किस तरह की व्यवस्था थी। तमिलकम मुखिया तंत्र के बारे में जो मेनली जानकारी हमें मिलती है सारी साहित्यिक आधार पर मिलती है कि उनके साहित्यिक आधार पर ही सारे प्रमाण हैं। ठीक है, ये इन्होंने जो तमिलकम मुखिया तंत्र है, मुखिया तंत्र मतलब क्या होता है, हेड। ठीक है, मतलब मुखिया मतलब हेड, जो गांव का किसी प्रधान कहते हैं ना हम, हेड मतलब एक इलाके का हेड। ठीक है, तो उन्होंने मुखिया तंत्र व्यवस्था स्टार्ट किया था जिसके अंदर में तीन तंत्र व्यवस्था आती है। तीन तंत्र व्यवस्था कौन कौन सी, तो पहली तंत्र व्यवस्था को हम किल्लार कहते हैं। ठीक है, किल्लार। किल्लार के अंदर में कौन से आते थे, जो खेतीहर लोग होते थे, किसान होते थे, उनको खेतीहर वाले को हम किल्लार कहते थे। दूसरी जो व्यवस्था आती है इनकी, दूसरी व्यवस्था को वेलीर कहा जाते हैं। वेलीर, वेलीर क्या होती है, तो वेलीर व्यवस्था जो सत्ता पे राज करते थे, सत्ता करते थे, जो राजनीति करते थे, उनको हम वेलीर कहते थे। तीसरी जो व्यवस्था थी, तीसरी व्यवस्था को हम कहते थे वेंतार। ठीक है, वेंतार, वेंतार। जो वेंतार व्यवस्था था उसके अंदर में तीन सो तीन आ जाते हैं, तीन लोग आ जाते हैं, तीन लोग नहीं, तीन पूरा वंश आ जाता है। कौन कौन से, तो चेर वंश, ठीक है, पांड्यन वंश और चोल वंश। ठीक है, चेर चोल पांड्यन जो है तीन वंश आ जाते हैं और ये इसके थ्रू वेंतार वंश के थ्रू रहते हैं। ठीक है, तो ये मुखिया तंत्र था, मतलब इस मुखिया से ये निकला, इस मुखिया से ये निकला और इस मुखिया से ये निकला, इस तरह से तंत्र व्यवस्था था। और ये एक important topic है आपके MA History MHI zero four का।
अगला क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन हमारा आता है मौर्य साम्राज्य के बारे में। मौर्य साम्राज्य की स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य ने करी, ठीक है, और बहुत बड़ा विस्तृत साम्राज्य की स्थापना करी, ठीक है। इसके साम्राज्य के बारे में आपको हर बुक में मिलने पढ़ने के लिए मिलेगा। रीज़न क्या है कि ये बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है, ठीक है। इसके अंदर में दो क्वेश्चन बनते हैं, एक तो राज्य की प्रकृति से और दूसरा प्रशासनिक व्यवस्था से। दोनों ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और काफ़ी सारे पॉइंट्स दोनों के सिमिलर हैं, ठीक है। अगर हम मौर्य साम्राज्य की बात करते हैं कि मौर्य साम्राज्य व्यवस्था था क्या, तो मौर्य साम्राज्य की व्यवस्था के अंदर में आता है प्रशासनिक व्यवस्था, ठीक है, कि उनका प्रशासनिक व्यवस्था किस प्रकार का था। प्रशासनिक व्यवस्था के अंदर में क्या कि संगठित सेना, ठीक है, मतलब उनकी जो सेना होती थी वो संगठित थी, जिसके अंदर में घुड़सवार, पैदल सैनिक, ठीक है, धनुर्धारी, अंगरक्षक, ठीक है, घोड़े वाले, हाथी वाले, सब इस तरह से ना पूरा एक मतलब ग्रुप बना हुआ था, तो वो संगठित सेना के तौर पे जाना गया। इनमें प्रमुख जो पद होता था वो राजा को माना जाता था। राजा राजा को सर्वोच्च व्यक्ति के तौर पे देखा जाता था कि सबसे हेड जो पर्सन है वो राजा है, ठीक है। इस व्यवस्था के अंदर में अलग अलग तरह के मतलब उपाधियां दी गई थी, ठीक है, अलग अलग तरह से प्रशासनिक पद दिए गए थे, ठीक है, जैसे मंत्री हो गया, सेनापति हो गया, तो इस तरह से दिए हुए थे। इनके मौर्य साम्राज्य के अंदर में हमें ये देखने के लिए मिल जाता है जनपद, ठीक है, यहाँ पे राज्य प्रकृति में भी आ जाएगा और प्रशासनिक प्रकृति में भी आ जाएगा। जनपद, जन मतलब क्या होता है लोग, पद मतलब होता है स्थिति, मतलब किसी एक जगह को किसी एक व्यक्ति के हाथ में दे देना कि भैया आज से जगह तेरा है, पर जो टैक्स होगा वो वसूल करके मुझे देगा। तो मौर्य साम्राज्य के अंदर में टोटल सोलह महाजनपद बनाए गए थे, ठीक है, सोलह महाजनपद बनाए गए थे और सोलह महाजनपद के लिए सोलह अलग अलग लोगों की नियुक्ति की गई थी, राजाओं की नियुक्ति की गई थी, ठीक है। तो ये सोलह महाजनपद बनाने का रीज़न क्या होता था कि जैसे मान लो कि एक राजा, एक व्यक्ति है जिसका साम्राज्य ये है और वो बहुत बड़ा साम्राज्य है, तो सब पे तो राज कर नहीं सकता, वो सब पे एक बार में रूल तो कर नहीं सकता। अगर यहाँ पे प्रॉब्लम है, राजा यहाँ रह रहा है, तो अब यहाँ से राजा जब तक जाएगा तब तक तो प्रॉब्लम और बढ़ जाएगी। तो राजा ने क्या किया कि हर एक पार्ट में एक अलग बंदे को नियुक्त कर दिया जो उस एरिया का प्रॉब्लम सॉल्व करेगा, अगर उससे नहीं सॉल्व होगा तब राजा के पास आएगा, ठीक है। तो इस तरह से पूरा ये बांट दिया गया। तो ये मौर्य साम्राज्य की प्रकृति के अंदर में दो क्वेश्चन बनते हैं और ये दोनों इंपॉर्टेंट है। तीसरा आ जाता है हमारा दोस्तों विजयनगर की प्रमुख विशेषताओं के बारे में, ठीक है। अगर हम विजयनगर के बारे में बात करते हैं, विजयनगर की प्रमुख विशेषता क्या थी, तो विजयनगर के अंदर में जो भी भूमि होता था, जमीन होता था, उस पर एकमात्र अधिकार किसका माना जाता था, राजा का माना जाता था, कि राजा का, ठीक है। राजा क्या कर सकता था, भूदान दे सकता था, वो किसी को दान दे सकता था। दान जिसको देता था, जिसको अगर मान लो दान दिया, ठीक है, दान देने वाले व्यक्ति को, दान लेने वाले व्यक्ति को नायक कहा जाता था, ठीक है, नायक कहा जाता था। नायक दान के बदले में राजा उससे दो चीज़ें का मांग करता था। पहला तो होता था टैक्स की वो रेगुलर टैक्स पे करे। दूसरा क्या होता था कि अगर आप टैक्स नहीं पे करोगे तो जरूरत पड़ने पे हमारी अपनी जिम्मेदारियां निभाओगे, हमारी हेल्प करोगे। तो हेल्प किस तरह का, ठीक है, चाहे वो पैसे से हेल्प करना हो, मनी से, या फिर सैन्य हेल्प करना हो, वो आप करोगे, ये राजा द्वारा शर्त रखा जाता था, ठीक है। नहीं हेल्प करने पर उसको सज़ा भी दी जाती थी, ठीक है। उसकी जो नायक व्यवस्था दी गई ना, उसको भूमि जमीन दिया गया वो छीन लिया जाता था, और भी कई तरह के किए जाते थे। विजयनगर की प्रशासनिक व्यवस्था के अंदर में आता है उनका संगठित सेना देखा जाता था, उनकी किलेबंदी किस प्रकार की थी, उनकी जो स्थानीय नगरीकरण जो व्यवस्था था, जिस तरह से नगर की स्थापना की गई वो इंपॉर्टेंट दिखता है यहाँ पर। उसके साथ साथ में दोस्तों अगर हम बात करें विजयनगर के अंदर में तो यहाँ पे सिक्कों का चलन, ठीक है, सिक्कों का चलन जिससे व्यापार में बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी हुई, ठीक है, और तीर्थ स्थल, सैन्य केंद्र, राजनीतिक राजधानी के तौर पे इन सब का विकास हुआ। तीर्थ स्थल के तौर पे भी विकास हुआ क्योंकि विजयनगर के द्वारा बहुत सारे मंदिरों का निर्माण करवाया गया, ठीक है, सैन्य केंद्र के तौर पे क्योंकि इनकी सेना जो थी बहुत बड़ी थी, ठीक है, उसके तौर पे राजनीतिक राजधानी के तौर पे विजयनगर को स्थापित किया गया, ठीक है। तो विजयनगर एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के तौर पर हम इसको देखते हैं। अगला हमारा जो टॉपिक आ जाता है दोस्तों, चोल प्रशासनिक व्यवस्था के बारे में आता है। अगर आप चोल प्रशासनिक व्यवस्था की बात करते हो तो नौवीं से तेरहवीं शताब्दी के बीच में इसकी स्थापना होती है, ठीक है, नौवीं से तेरहवीं शताब्दी के बीच में स्थापना होती है। संस्थापक के तौर पे विजयालम को माना जाता है, विजयालम को माना जाता है, जिनका 850 में उन्होंने स्थापना करी थी, 850 में, और 871 तक वो रहते हैं, ठीक है, समझ में आता है। इनकी प्रशासनिक मतलब इसकी जो प्रशासनिक व्यवस्था के बारे में बात करें तो केंद्रीय प्रशासन मतलब एक ऐसा व्यवस्था, ठीक है, जिसके अंदर में प्रमुख तौर पर राजा, उसके नीचे मंत्री, उसके नीचे उसका पद, उसका नीचे उसका पद, इसका नीचे पद, मतलब एक दूसरे से जुड़े हुए ना केंद्रीय प्रशासनिक व्यवस्था का यहाँ पर स्वरूप देखने के लिए मिलता है। मंत्री तथा अन्य विशेषाधिकारी हुआ करते थे, ठीक है। साम्राज्य का विभाजन किया गया था, जिस तरह मौर्य साम्राज्य के अंदर में जनपद बनाए गए थे ना, उसी तरह से चोल साम्राज्य के अंदर में साम्राज्य का विभाजन करके अलग अलग राज्य बनाए गए थे। स्थानीय शासन व्यवस्था था जिसके अंदर में तीस वार्ड बनाए गए थे, ठीक है। स्थानीय शासन व्यवस्था के अंदर में तीस वार्ड का निर्माण किया गया था। जैसे मान लो ये राज्य है, इसको टोटल थर्टी पार्ट्स में बांटकर एक अलग अलग व्यक्ति हर एक वार्ड के अंदर में नियुक्त कर दिया गया था। जैसे आज के समय हमारा एमसीडी का इलेक्शन होता है ना, या किसी और का इलेक्शन होता है, तो हर सभी व्यक्ति का अलग वार्ड वार्ड होता है कि आप वार्ड नंबर दस में हो, आप वार्ड नंबर आठ में हो, ठीक है, नौ सौ पंद्रह में हो। तो इस तरह से क्या होता है, अलग अलग वार्ड होता है। तो इस तरह से तीस वार्ड का निर्माण करवाया गया था चोल प्रशासनिक व्यवस्था के अंदर में, ठीक है। यहाँ पे ग्राम सभाओं का विमोचन किया जाता था, जो ग्राम सभाएं होती थी उसका स्थापना किया जाता था, लगाया जाता था लोगों के द्वारा। तो इस तरह से यहाँ पे हम चोल प्रशासनिक व्यवस्था को देखते हैं, ठीक है। इसको थोड़ा सा रफ करते हैं दोस्तों, फिर आगे हम पढ़ते हैं। यहाँ पे हम आगे बात करें दोस्तों तो यहाँ पे अगला हमारा आता है सातवाहन, सातवाहन राज्य का स्वरूप। सातवाहन साम्राज्य का स्वरूप की अगर हम बात करें दोस्तों कि सातवाहन राज्य का स्वरूप किस प्रकार का था, तो सातवाहन राज्य को स्पेशली हम प्रशासनिक व्यवस्था के लिए जानते थे, ठीक है। यहाँ पे हम इसको प्रशासनिक व्यवस्था के लिए जानते थे। और ये सातवाहन जो है महासेनापति की नियुक्ति की जाती थी इसके अंदर में, महासेनापति की नियुक्ति के लिए। नगर के जो मेन अधिकारी होता था उसको गृहपति कहा जाता था, व्यापारी को, नगर के व्यापारी को गृहपति के नाम से जाना जाता था। जो राज्य का ढांचा था पूर्णीकृत केंद्रीकृत नहीं था। जैसे आप देखोगे चोल के अंदर में केंद्रीकृत था, तो इसके अंदर में केंद्रीकृत ढांचा देखने के लिए नहीं मिलता है।
राज्य के तमाम शक्तियाँ जो होती थी राजधानी के अंदर में निहित थी, ठीक है, राजधानी के अंदर में ही सारी पावर्स होती थी। राज्य के केंद्र में शक्तिशाली राजतंत्र, मतलब राज साम्राज्य के जो केंद्र होता था वो सबसे शक्तिशाली राजतंत्र के तौर पे देखा जाता था। जैसे मान लो जैसे ये पूरा राज्य है, ठीक है, पूरा राज्य, तो इसके अंदर जो सबसे मेन जो पावर होगा वो किसके पास होगा, सेंट्रल के पास होगा, ये माना जाता था, ठीक है। तो इस तरीके से चलता है। ये जो भी खरीद फरोख्त करते थे उस पर बाजार के मूल्य पे वो भुगतान करते थे, ठीक है। ब्याज की दरें बहुत अधिक थी, ठीक है। मुद्रा व्यवस्था यहाँ पे प्रचलन था, मुद्रा व्यवस्था के कारण से इनके व्यापार में बहुत बढ़ोतरी हुई, ठीक है। नमक पर कर लगाया जाता था, जो नमक होता है ना नमक, उस पर टैक्स का यहाँ पे प्रचलन था, ठीक है। और यही टैक्स व्यवस्था आगे चल के अंग्रेजों ने भी अपनाया, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे हमारा पांचवा टॉपिक हो जाता है। अब छठे टॉपिक की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला अगला आ जाता है विजयनगर के नायक और आयकर व्यवस्था के बारे में। यहाँ पे अगर आप नायक और आयकर व्यवस्था की बात करते हो दोस्तों, तो यहाँ पे नायक किसे कहा जाता था, जैसे जो प्रशासनिक तौर पर जो शहर के अंदर में प्रशासनिक व्यवस्था दी जाती थी विजयनगर के अंदर में, उसको हम नायक कहते थे। और आयकर कौन कहलाता था, जो ग्रामीण स्तर पर जो व्यवस्था दी जाती थी ना, जो व्यवस्था की जाती थी उसको आयकर कहते थे। प्रशासन प्रशासनिक व्यवस्था पर जो नायक होते थे उनको सेना नायकों ने नायक कहा जाता था, ठीक है, नायक सेना नायक कहा जाता था इन्हें। और साथ साथ में क्या होता था, ये सेना नायक के साथ साथ भोग भुगतान के बदले में, मतलब वेतन के बदले में ज़मीन का हिस्सा लेते थे और इन्हें अमर नायक के नाम से भी जाना जाता था। अगर हम आयकर के बारे में बात करें तो ग्रामीण प्रशासन व्यवस्था के अधिकारी हुआ करते थे, स्वतंत्र इकाई के रूप में कार्य करते थे और नियुक्ति सरकार द्वारा किया जाता था। जो इनकी नियुक्ति होती थी ना कि कौन बनेगा, तो गवर्नमेंट वहाँ की उस समय करंट गवर्नमेंट करती थी। करंट गवर्नमेंट ये नहीं कि आज वाले टाइम के राजा महाराजा जो होते थे उस तरह की चीज़ें यहाँ पर चलती थी। अगले टॉपिक की हम बात करें दोस्तों तो ब्रिटिश द्वारा लागू भू बंदोबस्त और स्थायी बंदोबस्त के बारे में आता है। अगर हम भू बंदोबस्त और स्थायी बंदोबस्त के बारे में बात करें दोस्तों तो यहाँ पे क्या देखने के लिए मिलता है कि स्थायी बंदोबस्त, जैसे हम बात करते हैं स्थायी बंदोबस्त क्या मतलब, एक ऐसा बंदोबस्त जो फिक्स हो गया, परमानेंट हो गया, और भू बंदोबस्त मतलब ऐसा बंदोबस्त जो कुछ एक लिमिटेड टाइम पीरियड के लिए बनाया गया, ठीक है। तो यहाँ पर हम दो तरह के स्थायी बंदोबस्त मतलब ऐसा बंदोबस्त जो फिक्स था, ठीक है, हमेशा के लिए फिक्स हो गया, उसमें एक रेट तय कर दिया गया कि भैया आपको इतने टैक्स के रेट पे ही आपको टैक्स पे करना है, ठीक है। तो यहाँ पर 1789 में, ठीक है, 1789 में सर जॉन सोरा के द्वारा 10 वर्षीय भू बंदोबस्त की व्यवस्था लाई गई थी। जो भू बंदोबस्त व्यवस्था थी वो टोटल 10 साल के लिए थी। किसके द्वारा लाई गई थी, तो सर जॉन सोरा के द्वारा, ठीक है, सर जॉन सोरा के द्वारा लाई गई थी। और 1793 की अगर हम बात करें, 10 साल बाद की, ठीक है, तो यहाँ पर क्या होता है, लॉर्ड कार्निवस के द्वारा स्थायी बंदोबस्त लाया जाता है। लॉर्ड कार्निवस के द्वारा स्थायी बंदोबस्त के अंदर में क्या होता है कि जमींदारों को उसमें लाभ हुआ, क्योंकि एक टैक्स फिक्स टैक्स कर दिया गया, लोगों को धन की बचत हुई। क्योंकि उसमें क्या होता था पहले वाले बंदोबस्त में कि आपके उपज के आधार पर पैसा लिया जाता था कि आपने कितना उपज किया है उसके हिसाब से आपको टैक्स पे करना पड़ता था, आपको उसके हिसाब से कर देना पड़ता था। पर अब यहाँ पे क्या हुआ कि फिक्स हो गया कि आप चाहे कम उगाओ तो भी आपका उतना ही पे करना है तो नुकसान में भरो, अगर आप ज़्यादा उगाते हो तो भी आपको उतना ही पे करना पड़ेगा। ये एक व्यवस्था फिक्स कर दी गई थी इस कारण, जिसको स्थायी व्यवस्था कहा गया, ठीक है, समझ में आता है। अगला पॉइंट की हम बात करते हैं, बौद्ध काल के अंदर में भू राज्य तथा साम्राज्य तक के बारे में, ठीक है। बौद्ध काल के अंदर में भू राज्य और साम्राज्य के बारे में बात करें तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा विकास हुआ। हम विकास को देखते हैं, बौद्ध काल के बारे में हम क्यों बात कर रहे हैं। देखो ये नॉर्मली जो टाइम पीरियड है तीसरी चौथी पांचवी छठी शताब्दी की हम बात करते हैं, तो यहाँ पर भू बौद्ध काल के बारे में क्यों बात कर रहे हैं, तो जो उस टाइम का टाइम पीरियड था उस समय पे दो ही तरह की व्यवस्था हमें देखने के लिए मिलती है। दो मेन जो प्रमुख तंत्र थे वो देखने के लिए मिलता है। कौन कौन से, तो जैन व्यवस्था, ठीक है, जैन धर्म और बौद्ध धर्म। और इन धर्म के जो अनुयायी हुए, जो लोग समर्थक कर रहे थे, उन्होंने क्या किया, बहुत सारे ग्रंथ लिखे, ठीक है। जो भी ग्रंथ लिखे ना, जो भी ग्रंथ लिखे या फिर उनके अपने धार्मिक ग्रंथ थे या जो भी लिखे, उसके अंदर में उन समय का जिक्र किया गया, ठीक है, जिसके कारण से अभी हम बौद्ध काल के बारे में बात करते हैं, या फिर बौद्ध काल के बारे में बात करते हैं, या फिर हम जैन काल के बारे में बात करते हैं। तो उस समय का बौद्ध काल के भू क्षेत्रीय राज्य, जो वहाँ पे क्षेत्रीय राज्य थे उसके बारे में बात करें तो उनकी प्रशासनिक व्यवस्था बहुत अच्छी थी, ये देखा गया, ठीक है। लोहे का उपयोग, लोहे का उपयोग शुरू हो चुका था, ठीक है, लोहे का उपयोग शुरू हो चुका था। कृषि व्यवस्था का प्रारंभ हो चुका था, कृषि को लोग करने लगे थे, बहुत ज़्यादा वृद्धि हो रही थी कृषि के अंदर में। शिल्प उद्योग का निर्माण हो रहा था, ठीक है, शिल्प उद्योग का निर्माण हो रहा था। धातु का प्रचलन बढ़ चुका था, ठीक है। धातु का प्रचलन बढ़ने से कारण क्या हुआ, धातु की मुद्रा, जो मुद्रा होती थी ना, पैसा, वो भी प्रचलन में आया, ठीक है। प्राकृतिक धान उत्पादन की बढ़ोतरी हुई, ठीक है, जो धान उपजाया जाता था उसकी बढ़ोतरी होना शुरू हुआ, ठीक है। वैश्य और शूद्र की जिम्मेदारियां जो थी कृषि के प्रति वो बढ़ने लगी, ठीक है, क्योंकि जो जो भी धनी लोग थे या जिन जो जमींदार लोग थे वो वैश्य और शूद्र से ही खेती करवाया करते थे, खेती के कार्य करवाया करते थे। कृषि भूमि जो निजी संपत्ति के तौर पे मानी जाने लगी। पहले ये मानी जाती थी कि ये भाई राजा जमींदार है तो उसके पास ही होगी, पर फरीक खरोत जो खरीदना बेचना शुरू हुआ उसके कारण से निजी संपत्ति के तौर पे भी जानी जाने लगी, ठीक है। तो इस तरह से भू प्रशा भू बौद्ध काल के अंदर में भू क्षेत्रीय राज्य से साम्राज्य तक की व्यवस्था के बारे में हम बात करते हैं, ठीक है, समझ में आता है। अगला हमारा जो क्वेश्चन बन जाता है बहमनी राज्य का बनता है कि बहमनी राज्य था कैसा, ठीक है, इसके बारे में हम बात करें दोस्तों तो बहमनी राज्य के एक इस्लामिक राज्य के तौर पे जाना गया, ठीक है। जो बहमनी राज्य था वो एक इस्लामिक राज्य के तौर पे जाना गया। रीज़न क्या था कि बहमनी राज्य का जो गवर्नर था वो एक इस्लामिक, जो इस्लामिक गवर्नर था, इसके कारण से उसको बहमनी राज्य को इस्लामिक राज्य के तौर पे देखा गया, ठीक है। इसका विस्तार जो होता है दक्षिण भारत के दक्षिण भारत के दक्खन में देखने के लिए मिलता है बहमनी राज्य का, ठीक है, दक्खन में इसका विस्तार हमें देखने के लिए मिलता है। इसकी जो स्थापना हुई थी तेरह सौ सैंतालीस में तुर्की गवर्नर अलाउद्दीन हसन बहाय के द्वारा किया गया था, ठीक है। नाम बड़ा बड़ा सा है, बहुत बड़ा सा है, अलाउद्दीन हसन बहाय के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। कब की गई थी, तो तेरह सौ सैंतालीस में, ठीक है, बहमनी राज्य की। ये एक तुर्की गवर्नर था, ठीक है, आपको याद रखना है। और विजयनगर साम्राज्य में दक्कन को लेकर युद्ध भी हो रहे थे, इसको बार बार लेकर बहमनी राज्य से युद्ध चल रहे थे। बहमनी राज्य की जो राजधानी थी गुलबर्गा थी, गुलबर्गा, ठीक है, आपको याद रखना है, समझ में आता है। नौवा क्वेश्चन हमारा नौवा पॉइंट हो गया। दसवें पॉइंट की हम बात करें तो यहाँ पे आता है मनसब व्यवस्था या फिर जागीर। जागीर मतलब क्या आता है, आपने कई बार अपने दोस्तों में वर्ड यूज किया होगा, यार तेरे बाप का जागीर थोड़ी ना है। अगर मान लो कोई कहता है कि यार आप इस रोड में नहीं चल सकते, आपस में लड़ाई हो जाता है कई बार, ठीक है, तो हम लड़ाई में क्या कहते हैं कि ये रोड तेरे बाप का थोड़ी ना है, ऐसा करके हमने बोला होगा, आपने कभी बोला ही होगा अपने दोस्तों को, ठीक है। तो जब हम इस तरह से बोल रहे होते हैं ना कि ये चीज़ इसका नहीं है, तो वो कहते हैं यार किसी के बाप का जागीर नहीं है, मतलब रखा हुआ नहीं है, ठीक है। तो अंग्रेज यहाँ पे जब मनसब जागीर व्यवस्था की बात करते हैं तो यहाँ पे हम मुगलों के टाइम पीरियड की बात करते हैं। जब मोहम्मद अकबर आ जाता है ना, अकबर का अकबर का टाइम पीरियड शुरू होता है, ठीक है, अकबर का। तो अकबर ने क्या किया, जागीर व्यवस्था या फिर मनसब व्यवस्था की शुरुआत करी। कैस किस कारण से? क्योंकि उसने भारत को बहुत बड़े क्षेत्र पर कब्जा कर लिया अकबर ने। तो क्षेत्र पर कब्जा करने से कारण से क्या हुआ, वो पूरे भारत पे कंट्रोल नहीं रख पा रहा था, रीज़न प्रॉब्लम हो रही थी कंट्रोल करने में। और इसी तरह का जो प्रॉब्लम थी ना, बाकी जो मुगल शासक आए ना उन्होंने भी फेस किया, पर उन्होंने इस चीज़ को नहीं अपनाया, इसने अपनाया। तो इसने क्या किया, अपने मुगल साम्राज्य को कई सारे पार्ट्स में बांट दिए, कई सारे पार्ट्स में बांटा, ठीक है। तो उन सभी पार्ट्स को इन्होंने क्या बोला, जो बांटा जिसको दिया गया कि ये वाला पार्ट इस बंदे का, इस वाला पार्ट इस बंदे बंदे को, तो देने की प्रक्रिया को इन्होंने मनसब बोला कि ये मनसब हम दे रहे हैं, जागीर दे रहे हैं भैया। और वो व्यक्ति क्या करता था, उसके बदले में वो टैक्स पे करता था, ठीक है, वो टैक्स पे करेगा, उसके बदले में वो टैक्स पे करेगा और सैन्य मदद करेगा अगर जरूरत पड़ने पे, और उस राज्य की क्या करेगा, देखभाल करेगा। उत्तराधिकारी के तौर पे नियुक्ति नहीं की जाती थी, एक बार देखभाल करने के लिए उसको दी जाती थी, ठीक है, समझ में आता है। तो इस तरीके से ये वाला क्वेश्चन हमारा कंप्लीट होता है। आगे हम मैं बात करूँ दोस्तों, तो सबसे पहले तो मैं आगे यहाँ पे देखूँ आपका, थोड़ा सा नीचे कर लेते हैं स्लाइड, जिससे और भी जो क्वेश्चन है हमारे पॉइंट्स हैं वो क्लियर हो जाए, ठीक है। यहाँ पे अगला पॉइंट आ जाता है हमारा औपनिवेशिक राज्य पर टिप्पणी। औपनिवेशिक राज्य पर टिप्पणी कहने का मतलब क्या, जो औपनिवेशिक राज्य थे भारत सरकार का, जो मतलब औपनिवेशिक मतलब होता क्या, सबसे पहले तो इसको क्लियर कर लेते हैं। औपनिवेशिक मतलब क्या, अंग्रेजों द्वारा बनाया गया गुलाम, ठीक है। भारत के ऊपर अंग्रेजों ने 200 साल तक गुलाम किया, ईस्ट इंडिया कंपनी ने, ठीक है। तो वो 200 सालों तक हम जो गुलाम रहे ना, मतलब वो उपनिवेश मतलब क्या, किसी के ऊपर जाकर अपना आधिपत्य कायम करना और उसकी जो धन को निकालना, धन को बेचना, मतलब उसका धन का यूज़ करना, मतलब आर्थिक लाभ के लिए, ठीक है, आर्थिक लाभ के लिए हम उसका उपयोग करते थे। तो यहाँ पे जब हम उपनिवेशिक राज्य पर टिप्पणी के बारे में बात करते हैं तो उपनिवेशिक राज्य किस प्रकार के होते थे, ठीक है। तो यहाँ पे उपनिवेशिक राज्य के अंदर में हम देखते हैं कि लोगों को अलग अलग तरह की चीज़ें यहाँ पे व्यवस्था दी गई। धन की निकासी शुरू हो गई थी। धन की निकासी का क्या मतलब था कि भाई धन भारत से विदेश में ले जाना, ठीक है, धन की निकासी ले गई थी। प्रशासनिक व्यवस्था की शुरुआत हो गई थी, न्याय व्यवस्था, अलग अलग तरह के रूल रेगुलेशन की शुरुआत की गई, ठीक है। और इसकी जो मेनली था अठारह सौ सत्तावन तक चलता है। अठारह सौ सत्तावन के अंदर में क्या होता है कि ईस्ट इंडिया कंपनी जो होती है वो वापस इंग्लैंड भेज दी जाती है, महारानी के हाथ में आ जाता है। तो ये पूरा जो प्रक्रिया है ना वो आपको समझाना है, फिर यहाँ पे आपका औपनिवेशिक राज्य खत्म हो जाता है, ठीक है, यहाँ पे खत्म होता है। अगला हमारा जो पॉइंट यहाँ पे बनता है, अगला क्वेश्चन मध्यकालीन राज्य की राजनीतिक व्यवस्था के ऊपर बनता है कि मध्यकालीन राज्य की राजनीतिक व्यवस्था क्या थी, ठीक है। अब यहाँ पे मध्यकालीन राज्य की राजनीतिक व्यवस्था के बारे में बात करोगे तो यहाँ पर भारत के जो मतलब मध्यकालीन जो व्यवस्था था, मध्यकालीन व्यवस्था, मध्यकालीन टाइम पीरियड को ही उन्होंने अंधकार युग के तौर पे देखा है। अंधकार युग, अंधकार मतलब जहाँ पे पूरी तरह से अंधेरा अंधेरा छाया हुआ था। रीजन क्या था अंधकार युग के तौर पे देखने का कि राजनीतिक विखंडन, जो इस समय का मध्यकालीन टाइम पीरियड का जो राजनीतिक व्यवस्था था उसका विखंडन हो चुका था, ठीक, वो पूरी तरह से टूट चुका था। उसके साथ साथ में राज सांस्कृतिक पतन, जो सांस्कृतिक तौर पे लोग थे वो पतन हो रहा था उनका, ठीक है, राजनीतिक विफलता हो रही थी, क्योंकि एक राजा का मतलब प्रभुत्व ऐसा नहीं था कि एक राजा राज कर रहा हो, छोटे छोटे कई सारे राज्यों में बट गया था, उसके कारण से सारी चीज़ें देखने के लिए मिल रही थी। यह काल में उपेक्षित काल माना गया कि ये काल अच्छा नहीं है, ये तो लोग लोगों ने माना, ठीक है। राजनीतिक एकता की असफलता, इतने सारे राजा थे कि उनके बीच में एक राजनीतिक एकता नहीं देखने के लिए मिली। साम्राज्य में परिवर्तन, बार बार साम्राज्य में परिवर्तन हुए, मतलब कभी इसका राजा बना कभी वो राजा बना, तो इस तरह से क्या हुआ, साम्राज्य में परिवर्तन भी हमें देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। नकारात्मक परिवर्तन का काल माना गया मध्यकालीन राजनीतिक व्यवस्था के टाइम पीरियड में, ठीक है, समझ में आता है। अगला जो हमारा पॉइंट आता है दोस्तों, राजस्व पर बर्नी के सिद्धांत, ठीक है। यहाँ पे हम बात करने वाले हैं मोहम्मद जो बर्नी था, बर्नी ने क्या किया था, राजस्व के ऊपर मैं टिप्पणी लिखी थी, किताब लिखी थी, ठीक है। उस किताब के बेस पे ही हमें बात करना है इसके बारे में। बर्नी द्वारा जो किताब लिखा गया था उसका नाम था फतवा जहांदारी, ठीक है। यहाँ पे जो क्वेश्चन बनता है, एक मैंने यहाँ पे बर्नी ही लिखा है ओनली, ठीक है, बट अगर आप क्वेश्चन की बात करोगे बर्नी के सिद्धांत की, तो यहाँ पे बर्नी के साथ साथ आ जाता है मुदब्बिर का, मुदब्बिर करके एक विचार राइटर आता है, जिस तरह बर्नी है ना, ठीक है, उसी तरह से मुदब्बिर भी, वो दिल्ली सल्तनत के सारे इतिहासकार थे जिन्होंने अपनी अपनी किताबें लिखी। मोहम्मद बिन बर्नी जो था उसने लिखी थी फतवा जहांदारी के बारे में, और मुदब्बिर ने लिखा था आदाब अल हर्ब के बारे में, ठीक है। तो दोनों में आप पढ़ लेना, मैं यहाँ पे बर्नी का बता रहा हूँ, आप उसका भी मुदब्बिर का भी पढ़ के रखना क्योंकि वो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। बर्नी क्या क्या कहता है कि भाई उसने फतवा जहांदारी लिखी थी जिसके अंदर में टोटल 24 लेसन थे। 24 लेसन के अंदर में क्या हुआ कि 24 लेसन थे, उसके अंदर में न्याय शासन कर, न्याय किस तरह से करना चाहिए, ठीक है, न्याय किस तरह से देना चाहिए, सत्ता का कायम रखने के लिए क्या तरीके हैं उसको लेकर लिखी गई, सद्गुण, एक सत्ता को चलाने के लिए सद्गुण कौन कौन से गुण चाहिए उसके बारे में लिखा गया, कानून व्यवस्था को लेकर लिखा गया कि कानून व्यवस्था कैसा होना चाहिए उसको लिखा गया, ठीक है, मुसलमान शासक का क्या आदेश होना चाहिए उसको लेकर लिखा गया, हिंदुओं के प्रशासन में शामिल ना किए जाने के बारे में लिखा गया। इवन बर्नी ने ये बोला कि अगर मान लो कोई अगर हिंदू शासक, ठीक है, या फिर कोई मुस्लिम शासक आप पर हमला करता है, ठीक है, आपको या फिर हमला करने वाला है, जैसे मान लो अकबर ने हमला कई सारों पे किया, अब बी जो है वो एक मुस्लिम शासक है और इस पे ए पे हमला कर रहा है, ठीक है, तो यहाँ पे ए के सामने दो से तीन रास्ते हैं। पहला रास्ता कि वो इस्लाम धर्म को अपना ले और उनके पनाह में आ जाए, दूसरा रास्ता वो इस्लाम धर्म को ना अपनाए और उसके बदले में वो जो चीज़ें हैं वो भुगते, ठीक है। तीसरा रास्ता क्या, आप हमारे उसको अधिपत को स्वीकार करो और जजिया कर भरो। जजिया कर ऐसा कर होता था जो गैर मुस्लिमों से वसूल किया जाता था, जो मुस्लिम नहीं होते थे, मुस्लिम ना होने का टैक्स भरना एक तरह का, ठीक है, तो जजिया कर यहाँ पे तो होता था और ये बर्नी ने अपनी बुक्स में बताए हैं, ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पे हमारा चौदहवा को तेरहवा जो पॉइंट होता है वो क्लियर हो जाता है। अब हम अपने चौदहवें पॉइंट की ओर बढ़ते हैं।
मुगलों के केंद्रीय प्रांतीय प्रशासन व्यवस्था के बारे में हम बात करते हैं। तो यहाँ पे केंद्रीय प्रांतीय व्यवस्था के बारे में बात करें तो जितनी भी ऊपर में हमने प्रांतीय व्यवस्था के बारे में पढ़ा है ना, ऑलमोस्ट यहाँ पे भी हम सेम चीज़ के बारे में ही बात करते हैं। इनकी जो प्रांतीय व्यवस्था था, ठीक है, केंद्रीय प्रांतीय व्यवस्था, उसमें भी राज्य का जो मेन रोल होता था वो राजा का माना जाता था, ठीक है। राजा को इंपॉर्टेंस तो दी जाती थी, सर्वोच्च पद के तौर पर राजा को देखा जाता था, ठीक है। इसके अंदर में अलग अलग केंद्रीकृत व्यवस्था को अपनाया गया, जिसमें राजा, राजा के नीचे में ये, ये ऐसा करके पूरी केंद्रीकृत व्यवस्था अपनाई गई। और साथ साथ में यहाँ पे ये देखा गया केंद्रीकृत व्यवस्था के साथ साथ में कि जो राजा का इंपॉर्टेंस होता था बहुत ज़्यादा होता था, उसका अधिपत्य को कायम करने के लिए राजा ने अपने राज्य को कई सारे वर्गों में बांटा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे देखने के लिए मिलती है और इससे क्वेश्चन बन जाता है आपको, यहाँ पे आप इसका आंसर अच्छे से लिख सकते हो। अगले पॉइंट की हम बात करें दोस्तों तो पंद्रहवां पॉइंट आता है हमारा छठी से आठवीं प्रायद्वीप भारत के अंदर में राजनीतिक व्यवस्था, ठीक है। छठी से लेकर आठवीं भारत, आठवीं शताब्दी के अंदर में भारत की राजनीतिक व्यवस्था किस प्रकार की थी, इसके बारे में बात करते हैं। तो इसके अंदर में अगर हम बात करते हैं कि छठी से आठवीं शताब्दी की भारत की राजनीतिक व्यवस्था, तो उस टाइम पीरियड के अंदर में भारत एक तरक्की कर रहा था, ठीक है। क्यों? क्योंकि उस समय ना नॉर्मली अशोक, मौर्य, इन सब का टाइम पीरियड चल रहा था, ठीक है। तो उन्होंने बहुत ज़्यादा तरक्की करी। रीज़न एक यहाँ पे देखने जाता है कि एक ना स्थिर व्यवस्था मिलती है तरक्की करने के लिए। स्थिर व्यवस्था मिलने का मतलब एक राजा समृद्ध राजा के तौर पर देखा गया, उसकी, उसके कारण से वो सारे आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ये और उनकी जो प्रशासनिक व्यवस्था थी, आर्थिक व्यवस्था थी, वो भी अच्छी थी, जिसके कारण से वहाँ पे व्यापार आता है, ठीक है, और वो आगे वो तरक्की कर पाते हैं, यातायात के साधन बढ़ते हैं, तकनीकी विकास होता है। तो इन सब चीज़ों के कारण से भी ये चीज़ें रहती हैं। और जो आरंभिक मानव था वो धीरे धीरे क्या था कि वो धीरे धीरे पशुपालन की ओर, खेती की ओर बढ़ने लगा था। यहाँ पे पूरी तरह से खेती की शुरुआत हो जाती है दोस्तों, ठीक है, समझ में आता है। अगला हमारा पॉइंट आ जाता है औपनिवेशिक बनाए रखने के लिए, ठीक है, राज्य पर नियंत्रण। अब मान लो मेरा कोई राज्य है, उसको ऊपर अपना कब्जा बनाए रखने के लिए मैं किस तरह से उस पर नियंत्रण रखूं, तो वहाँ पे क्या किया जाता था कि एक तरह से मन मोहा जाता था। सपोज करो आपके घर में कोई बच्चा है, छोटा सा बच्चा है, तो वो आपका बात नहीं मान रहा। अब अपनी बात मनाने के लिए क्या करते हो, उसे बाबू सोना करके बोल रहे होते हो, ठीक है, उसे सॉरी सब कुछ जो भी है ना बोलते हो, उसे लालच देते हो कि मैं आपको टॉफ़ी दूंगा, ये दूंगा, आप ये काम कर दो, वो कर दो, आपके अपनी बात मनवाने के लिए ना, ठीक है। तो औपनिवेशिक बनाए रखने के लिए, मतलब हमें अपना गुलाम बनाए रखने के लिए अंग्रेजों ने क्या क्या किया, तो जो वहाँ के राजा होते थे ना, उनके नाम के कई बार होते थे सिक्के चलाए जाते थे कि भैया राजा इंप्रेस, बाकी सब भाड़ में जाएं, उससे कोई लेन देन नहीं, सिक्के बनाए जाते थे। साथ साथ में क्या होता था, नई नई व्यवस्था लागू की गई, ठीक है, जिसमें न्याय पद्धति के बारे में भी बात करते हैं हम, ठीक है। सांस्कृतिक प्रतीकों का चिन्हों को बदला गया, अपनाया गया, ठीक है, कि अंग्रेजों ने भी हिंदी बोलना शुरू किया बहुत सारे ने, ठीक है, वहाँ पे अपने कॉलेज स्कूल खुद उन्होंने खोले, ठीक है, हमें पढ़ाना शुरू किया। रेल सबसे बड़ा एग्जाम्पल दिख जाता है कि रेल, रेलवे सेवा का शुरुआत करी। अब हम लोगों को लगने लगा जो इंडियन थे कि यार अंग्रेज़ तो हमारे लिए ही काम कर रहे हैं, ये तो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, हम तो कभी इस तरह बना ही नहीं पाते, ये रेल बना रहे हैं। तो फिर हमने उसकी तरफ झुकाव बढ़ता गया और वो उस तरह से हमारे ऊपर अपना औपनिवेशिक बनाए रखे, ठीक है, और उन्होंने दो सौ सालों तक राज किया।
यहाँ पे सत्रहवां क्वेश्चन पॉइंट जो हमारा आता है दोस्तों, आखिरी पॉइंट, अठारहवीं शताब्दी में बंगाल प्रशासन की प्रमुख विशेषताएं। अब बंगाल प्रशासन की प्रमुख विशेषता क्या थी, इसके बारे में अगर हम बात करें तो बंगाल प्रशासन की ही हम क्यों बात करते हैं, तो मैंने पीछे कई सारी वीडियोस के अंदर में बताया है कि बंगाल जो था एक समृद्ध राज्य के तौर पे देखा गया, उसके अंदर में एक देश बनने की सारी खूबियाँ अवेलेबल थी, मौजूद थी। यहाँ पे स्थानीय स्तर पर भूमिधारक हुआ करते थे बंगाल के अंदर में, ठीक है, स्थानीय स्तर पर स्थानीय स्तर पर भूमिधारक यहाँ पे मिलते थे। जमींदार की अपार अधिकार होते थे, जो जमींदार होते थे उनके पास अधिकार बहुत ज़्यादा हुआ करता था, ठीक है। यहाँ पे भूमिधारक और किसानों के ऊपर में, प्रांतीय किसानों के ऊपर में नियंत्रण होती थी, ठीक है, मतलब इनके सभी के ऊपर में नियंत्रण होता था। राजस्व का संग्रहण का कानून बनाया हुआ था कि किस तरह से हम टैक्स कलेक्ट कर सकते हैं। शाही सेना के दस्ते अलग अलग किए गए थे, घटते जा रहे थे, घटाए जा रहे थे, ठीक है। मनसबदारों की स्थिति कमज़ोर थी। तो इन सारी चीज़ों के बारे में हम यहाँ पे बात करते हैं। टोटल दोस्तों हमने सत्रह पॉइंट्स के बारे में बात किया, आपका ऑलमोस्ट बुक है जो कवर हो जाता है इस, इन सभी पॉइंट्स के अंदर में। तो आपको कमेंट करके बताना है कि आपको वीडियो कैसी लगी, ठीक है, कहाँ पर आपको चीज़ें समझ में आई, कहाँ पे नहीं आई, आप ये कमेंट करके बता सकते हो। और MHI-05 का ही मैं जल्दी से वीडियो ला दूंगा जिससे आपको हेल्प मिले। और अगर दोस्तों हमारी वीडियो वैल्यूबल लग रही है आपको, आप ज़रूर कमेंट करें, अपने सभी दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, हर जगह शेयर करें। और हमारे सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का लिंक है जो डिस्क्रिप्शन में आपको दिया हुआ है, आप वहाँ पे जाइए, वहाँ से आप हम उसे हमें शेयर कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं और अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा दोस्तों। Friends, thank you watching me, thank you for listening me, bye bye, take care, all the best.